आज मैं कोरियन ड्रामा टाइम आप मेमरी का एपिसोड नमबर टू एक्स्प्लेन करने वाली हूँ अगर आपने इस ड्रामे का फर्स्ट एपिसोड नहीं देखा है तो आई सजस्ट यू कि आप पहले उससे देख लें उस एपिसोड का लिंक आपको उपर आई बटन में मिल जाएगा ताकि कहानी आपको अच्छे से समझाए अगर आपको मेरी एक्स्प्लेनेशन पसंद आती है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल नोटिफिकेशन आउन करना मत भूलिएगा तो चलो शुरू करे एपिसोड की शिर्वात में हमें वूजिन का घर दिखाया जाता है जहां सियोयोन उससे मिलने आई होती है पर वूजिन घर पर नहीं होता तो सियोयोन मिस्टर किम को कॉल करती है और पूछती है कि तुम कहा हो तो वो बताता है कि मैं वूजिन को पिक करने उसके घर आ रहा हूँ तो सियोयोन उससे बताती है कि वूजिन घर पर नहीं है तो वो कहता है क्या फिर यहां सीन शिफ्ट होता है और हमें वूजिन को दिखाया जाता है जो की हाइकिंग करने आया होता है वो भी इतना बन्ठन के कि लोग उसे ही घूर रहे होते हैं वो चलते चलते बहुत ठक जाता है और वहीं रुक जाता है तभी पीछे से कोई उसके कंधे पर टैप करता है तो वो पीछे घुमूर के देखता है तो वहां दो लेडीज होती है उन में से एक लेडी उसे खीरा देती है खाने के लिए और बोलती है कि तुम तो यहां मर रहे हो तो दूसरी लेडी उसे चुप कराती है और बोलती है कि यंग मैन तुम टीवी पर थे ना तो रेड टीशिट वाली लेडी पूछती है कि यह क्या है एक सिंगर तो pink t-shirt वाली lady उसे बताती है कि ये एक actor है तो red t-shirt वाली बोलती है अच्छा तो इसलिए ये इतना handsome है फिर वो जिन उन्हें thank you कहता है तो वो ladies कहती हैं कि तुम लगभग पहुची चुके हो तो वो जिन फिर से उन्हें thank you बोलता है फिर वो दोनो ladies वहाँ से चली जाती है और वो जिन उस खीरे को खाता है और बोलता है कि ये अच्छा है यहाँ scene shift होता है और हमें office का scene दिखाया जाता है जहाँ day one अपने CEO के सामने बैठा होता है और CEO को बहुत कुस्सा आ रहा होता है और वो बोलते हैं कि आज तुम उसके schedule का क्या करोगे तो day one बोलता है कि उसने car नहीं ली तो मुझे लगता है कि वो जादा दूर नहीं गया होगा ये सुनकर CEO बोलते हैं शायत तुम मेरे साथ मजाग कर रहे हो तभी वहाँ CEO यहाँ आती है और कहती है बस कीजिए अंकल अभी डेवन को ब्लेम करने का क्या फाइदा हमें एक plan बनाना चाहिए उसके बाद वो डेवन से पूछती है कि क्या तुमने वो जिन में कुछ भी अजीब नोटिस किया तो वो बोलता है नहीं कुछ खास नहीं फिर CEO यौन खिरकी के पास जाकर उन्नी बोलती है यहाँ मैं आपको बता दूँ कि कोड़िया में बड़ी बहन को उन्नी कहते है उसके बाद सेन शिफ्ट होता है और हम वो जिन को देखते हैं जो इतना चलने के बाद काफी ठक गया होता है तभी वहाँ एक कपल आता है जिसमें से लड़का चल चल के ठक गया होता है और बोलता है हमें ये पूरा पहार चड़ना है तो लड़की कहती है शिकायत करना बंद करो और चलो फिर वो वहाँ से चले जाते हैं और वो जिन उन्हें देखने लगता है फिर वो याद करने लगता है कि कैसे वो और जंग यॉन जो कि वही लड़की थी जिसका एकसिडन पिछले एपिसोड में हुआ था ये दोनों भी हाइकिंग करने गए थे और वहाँ वो जिन भी इसी तरह ठक गया था और बोलता है कि मुझे नहीं जाना चलो नीचे चलते हैं मैं थेख गया हूँ तो जंग यॉन कहती है देखो जियोंग वो जिन बकवास बंद करो और चलो तो वो जिन कहता है कि हमें नीचे तो आना ही है ना तो हम क्यों उपर जाएं तो जंग्योन कहती है कि बच्चों की तरह करना बंद करो और जल्दी चलो तो वो जिन उससे पूछता है कि तुम्हें पहार क्यों चड़ना है तो जंग्योन कहती है कि ठीक है अब एक लंबी सांस लो और वो जिन एक लंबी सी सांस लेता है तो जंग्योन पूछती है कि तु में क्यों अप ये पहार चड़ना है? मुझे नहीं जाना, मेरे से नहीं होगा. वुजिन कहता है, तुम मुझे अपनी पीट पर उठा लो. जंग्योंग कहती है, तुम ये कर सकते हो. फिर हम प्रेजन टाइम में वापस आते हैं. और वुजिन स्माइल करता है. यहां से नशिफ्ट होता है, और हम देवन को देखते हैं. जो वुजिन की फोटोस देख रहा होता है. और ये फोटोस सियोयोन को भी दिखाता है. तो वो कहती है कि उपपा, चलो. तो वो दोनो उसी जगे के लिए निकलते हैं, जहां वो जिन गया होता है. फिर सीन शिफ्ट होता है, और हम वो जिन को देखते हैं, जो की पहार के उपर पहुँच चुका होता है. तभी वहां दो स्कूल गर्ल्स आती हैं, और उसे बुलाती है. तो वो जिन उन्हें पहचान लेता है, वो दोनों बहुत खुश होती हैं, और बोलती हैं कि इंस्टाग्राम पर हमने देखा कि आप यहां माउंटिन्स पर आए हो. तो हमने स्कूल बंक किया, और यहां आए, और कहती है, I love you, ओपा. तो वो जिन कहता है thank you, और उन्हें autograph देता है, और बोलता है कि school जाओ, और अगर तुमने यह दोबारा किया, तो problem में आ जाओगी. तो वो कहती है, ठीक है, और उसे thanks कह कर वहां से चली जाती हैं, और वो नजारे देखने लगता है, और बोलता है, I miss you, जंग्योन. तभी वहां भागते हुए हमारी female lead आती है, जो की गिरने वाली होती है, कि तभी वो जिन उसका हाथ पकर लेता है, और उसे गिरने से बचा लेता है, और ये इनकी काफी filmी first meeting होती है, और इसी के साथ ये episode यहीं खत्म होता है. Thanks for watching, see you soon.